यले दोस्तों नमस्ते आज के इस वीडियो में हम compare करने वाले हैं कपीवा की शिलाजीट को सैसा की शिलाजीट के साथ दोनो की दोनो काफी जाधा powerful शिलाजीट है चाहिए यह आज़ ऑन की दोनो को यूट को यूज़ गर रखा है past में तरह की दिखती है इसको हम जैसे खोलेंगे ना तो इस तरह का आपको टेक्शर देखने को मिल जाएगा और इसकी जो स्मेल है ना बहुत ज़्यादा स्मेल ही नहीं है मतलब इसमें से आपको एक दुर्गंद टैट की स्मेल नहीं आने वाली वहीं अगर हम बात तरह सैसा की तो इसकी जो पैकेजिंगे को इस तरह की देखेगी आपको और इसको जैसी आप खोलेंगे तो आपको टेक्शर आपको इस तरह का देखने को मिल जाएगा अब शुरुआत करते हैं प्राइस पॉइंट से तो कपीवा की 20 गाम की जो शिलाजीत है वो आपको मिलती है ट्रिपल नाइन रॉपीज की और सैसा की जो 20 गाम की शिलाजीत है यह आपको लगबल एक 75 रूपीज की मिल जाती है तो प्राइस वाइस सैसा ज्यादा अफॉर लेती है, as you can see, का पीवा ने अपने आपको ढाल लिया है, रोंग टम्परेचर के इसाब से, देखे, बिल्कुल कड़क हो रखी है ये, आपको आवाज भी आ रहे होगी, तो आपको यूज कैसे कर नहीं है, अगर आपका पीवा लेते हैं, आपको नॉमली इसे गरम पानी में रख देना है, थोड़ा से गरम पानी उबाल लीजेगा, उसमें रख दीजेगा, और इसने भी अपने आपको लगबग लगबग धाली लिया है, ये कपीवा जितनी कड़क नहीं है अंदर से, लेकिन ये धाल चुकी है अपने आपको, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए, हालाकि कड़क नहीं है, अवाज आपको तेनी नहीं आ रही हूँ, जितनी कपीवा में आ रही थी, इसका रीजन ये है कि सैसा में, वाटर के कुछ इंग्रीडियंट्स मिलाए गाए हैं, इन्होंने अपने वेबसाइट पे भी मैंशन करा है, और इस तरह का आपको जो लुक एंड फील है देखने को मिलेगा सैसा का, दोनों ही आयरवेदिक ब्रैंड है, हालाकि जो सैसा है वो काफी पुराना ब्रैंड है, और कपीवा कुछ साल पहले ही लॉंच हुआ है, इसी के साथ ही अब बात कर लेते हैं, कि ये डिजॉल्व किस तरह से होती है बानी में, और किस तरह का लुक एंड फील आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि मेरे आद में सैसा कि ये शिलाजीत है, तो इसे ही हम सबसे पहले डिजॉल्व करके देख लेते हैं, आज ये डिजॉल्व होने लगी है, और अपना जो रंग है वो लेनेज लगी है, आप ये से ताफी सारे लोग पूछते हैं कि कितनी अमाउट लेनी है शिलाजीत की 500 mg ले सकते हैं, जो मैंने लिए हैं ये अराउंड 300 mg के बराबर होगी, बलकि उससे कमी होगी, लेकिन आप हलकी सी इससे ज़्यादा ले सकते हैं, क्योंकि सर्दियों को मौसम हैं तो उसमें आपको कोई दिक्गत नहीं आएगी, तो इसने अपना रंग ले लिया है, एक तरह का विस्की वाला कदर आचुका है, मैं दोनों आइंगल से आपको दिखाने ही कोशिश कर रहा हूँ, और देखें आप ये पूरी तरह से mix हो चुकी है, थोड़ी सी बची है, ये हल्की सी बची है, अस ये किन सी हल्की सी ये बची है, उसे भी मैं मिक्स कर रहा हूँ, और राइट, मैं आपके लिए थोड़ी सी और मिला कर देख लेता हूँ इसको, जैसे कि आप देख सकते हैं, कि ये पूरी तरह से डिजॉल हो चुकी है, और नीचे बॉटम में कोई भी पार्टिकल आपको नजर नहीं आ रहा हूँगा, ये देखिए, अब इसे हम टेस्ट करते हैं, तो टेस्ट वाइस भी इसमें आपको कोई भी ऐसी चीज नहीं देखेगी, कि बहुँ जादा कड़वी है या पी नहीं जारी, इसका टेस्ट उके है, नॉबल इंसान इसे पी सकता है, अब बात करते हैं कपीवा की, तो दोस्तों, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ कपीवा की शिलाजीत को, और इसे हम ڈिजॉल भरके देखते हैं पानी में, तो दोस्तों, यह इतनी सी अंदर से निकली है, कपीवा की शिलाजीत, पत्थर की तरह हो चुकी है, यह बुलकुल यह देखिए, इन दालता हैं और ये फ़्टम में मैंने डाल दिए करदम क्ली कालियोर ले लिया है गोलूर हैします तो देख सकते हैं घुल रही है नीचे छूटा सा पार्टिकल आपको नजर आ रहा हुगा आप मस्चराइज इसमें दिख रहा या नहीं दिख रहा है हलका सा पार्टिकल है तो शिलाजीट की जो प्रॉपर्टिटीथ है दोस्तों यह ही ही हुथ ही ही वह अपने आपको वैदर की साफ से ऑपसे डाल लेती है और इस साफ से कपीवा की शिलाजीट है exactly मैच कर रही है हमारी current weather के condition में हाला कि इस ऐसा में इन्होंने खुद लिखा है कि थोड़ा से water के properties इन्होंने डाली है just to make sure यह जल्दी से खुल जाए आपके पानी में या दूद में या आप जो भी चीज में से मिलाना चाहें तो हल्की सी मॉस्चराइज है लेकिन वहीं अग देख सकते हैं छोटा सा तुकड़ा इसके अंदर अभी भी पढ़ावा है और जो कि अभी गुला नहीं है पूरी दर से तरह दोस्तों इस तरह का look and feel आपको देखने को मिलेगा कपीवा का और वो जो छोटा सा तुकड़ा अभी हल्का सा रह गया डिजॉल गोने में एनिव कड़वा नहीं लग रहा मुझे लेकिन अगर हम बात करें इसकी यानि की कपीवा की तो हल्का सा कड़कपन है इसमें ठीक है और होना भी चाहिए क्योंकि कपीवा में आपको 80% से उपर का फ्यूल विक ऐसे देखने को मिलता है वहीं सैसा की बात करें तो इसमें 60% से उपर को फ्यूल विक ऐसे देखने को मिलता है अब इसका मतलब यह है कि जितना जादा आपके चिलाजीत में फ्यूल विक ऐसे होगा वो तना जादा स्ट्रॉंग होती है उतने जादा और पोटेंचल बेनिविट्स दे सकती है आपको लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कोई भी बि प्लांट के डिकम्पोजीशन से आपको मिलता है फ्यूलविक एंड हुमिक एसे जो कि आपके एंटी ऑक्सिदेंट इफेक्ट्स होते हैं वो प्रोवाइड करता है आपकी बॉड़ी में जिसके वज़े से आपको एजिंग जल्दी से नहीं आती आप एनरजेटिक रहते हैं अर्थराइटिस की समस्य आपको नहीं आती एनरजेट के साथ ही आपकी जो है आखें बाल कॉबनेशन ये सारी के सारी चीज़े ऑन टॉप रहती हैं तो बहुत सारे बैनेफिर्ट्स हैं प्लस आपको शिलाजीट में 25 प्लस वाइटमिन एन मिनरल देखने को मिलता हैं जो क आपके सामने दोनों दोगे दोनों पी हैं शिलाजीट लगबग लगबग ये हो चुकी होगी 800MG और मैं अब भी मानने रहा हूँ अब भी पी जा रहा हूँ क्योंकि मुझे काफी ज़्यादा पसंद है शिलाजीट तो इसी वज़ए से मिरको पसीना आ रहा है तो इसी पर फाइनली इसको टेस्ट कर गया हम देख लेता है भाई मज़ा आ गया लिटरली बता रहा हूँ अगर आप कभी भी पहली बार शिलाजीट पी होगे ना आपको शिलाजीट पीते ही आपको एहसास होगा कि आपने क्या चीज पी है लाइक अमरित पी आया है आपने क्यों इसलिए मनें सैसा को एक बार और फिर से पिया सैसा की जो शिलाजीट है नो डाउट अच्छी है लेकिन इसका जो टेस्ट है ना वो थोड़ा सा सही है मतलब हर कोई पी सकता है लेकिन कपीवा का जो टेस्ट है वो थोड़ा सा बिडर है as compared to सैसा अब बात कर लेते हैं extraction method की देखें कपीवा में साफ साफ लिखा है कि गोल्डन ब्राउं ड्रॉक से इसे इक्स्ट्राक किया है और साथ के साती सूर्त अपी method का इस्तिमाल किया है 18000 फीट कुचाई और हिमालया से इसे एक्स्ट्राक कर किया गया है वेस मुझे कहीं पर भी नहीं मिला कि जो जो सियसा बात करते हैं कि दोनों में से कौन जी शिलाजीत है जादा जल्दी असर दिखाती है तो मेरे केस में देखो ये परस्टनल तो परस्टनल ओपिनिन हो सकता है लेकिन मेरे केस में सैसा ने काफी जादा जल्दी असर दिखाया था ऐस कंपेर तो कपीवा क्यों कि कपीवा मैंने कि थी थोड़ा सा टाइम लेती हैं लेकिन सके रिजर्ट भी Anda आना जक्या अच्छी है आन्यों जित हैं रुटी अपिश्रद को अलगया है लेकिन सैसा किन लोग से और साहा उनों कि लिए है जो की आप पहली बार लेना चाहते तो अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जो कि पहली बार एक शिलाजित को experience करना चाते हैं और result को जन्दी experience करना चाते हैं तो definitely आप सैसा की दरफ जाएंगे लेकिन अगर आप मेरे जैसे हैं थोड़े से experience हैं आपने पहरे शिलाजित को consume करा है तो definitely आपका पीवा की दरफ जा सकते हैं इस comparison वीडियो वे मैंने हर एक चीज को compare करनी कोशिश करी है और अगर आपकी मन में ना कोई भी सवाल रहे या उसे comment में पूछ लेना मैं उसका जवाब देने के कुशिश करूँगा लेकिन अभी के लिए मैं लेता हूँ आपसे विदा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार कर लेना यहाँ पे स्किन के रिलेटेट अब वीडियो बनाते हैं और बहुत मसिदार वीडियो होती हैं सो दू सब्सक्राइब दे कम्यूनिटी इस प्रीटी जोइन और आपसे यू नेक्स वीडियो गाइज बाई